Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसको रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, ये एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब भी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइज, हम रीडिंग करते हैं Candle Wax, आपके पार्टनर्स की Current feelings क्या चल रहा है। सो आप अपने पार्टनर्स पर फोकस कीजिए, उनके बारे में अच्छा अच्छा सोचिए और हम उनकी फीलिंग्स को लेते हैं। ओके गाइस, तो यहाँ पर पेंटिकल्स की एनर्जी दिखाई दे रही है। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स, अ, काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क करते हुए दिखाई दे रहे हैं अपनी लाइफ में। ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स ऐसा सोचते हैं कि आपको पाने के लिए उन्हें हार्डवर्क करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम उनकी फीलिंग्स आपके लिए देख रहे हैं। सो ऐसा है कि वो इतनी मेहनत जो कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो अपनी लाइफ में स्टेबल होना चाहते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि वो आपको कमिटमेंट तभी दे सकते हैं जब वो स्टेबल हों। सो गाइज, जिनके भी पार्टनर्स स्टेबल नहीं हैं राइट now, वो स्टेबिलिटी की तरफ, अ, आगे बढ़ रहे हैं और अपनी लाइफ में, अ, अबंडेंस को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। वी लेटर है यहाँ पर गाइज, ओ लेटर प्रेजेंट है यहाँ पर, एल लेटर प्रेजेंट है यहाँ पर, आई लेटर प्रेजेंट है यहाँ पर, ठीक है। मुझे आपके पार्टनर्स काफ़ी ज़्यादा करियर ओरिएंटेड दिखाई दे रहे हैं। आप लोगों के पार्टनर्स को काफ़ी ज़्यादा पैसे वैसे से लगाव मुझे ऐसा लगता है कि है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा करियर पर इनका फोकस रहता है। सो गाइज, अगर वो आपसे अभी सेपरेशन में है या फिर आप लोगों के बीच में कोई प्रॉब्लम है, सो गाइज ऐसा लग रहा है कि ये एक प्रॉब्लम हो सकती है, थर्ड पार्टी उनका करियर हो सकता है आप लोगों के केस में, जिसकी वजह से वो आपको टाइम नहीं देते या फिर आपसे कम बात करते हैं। ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आप लोगों में से ना काफ़ी सारे लोगों के जो कनेक्शन में है वो मिसअंडरस्टैंडिंग हो रखी है। You know, आप लोगों के कनेक्शन में मुझे ऐसी वाइब्स आ रही हैं कि आप लोगों के कनेक्शन में काफ़ी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग है। आप अपने पार्टनर की बात नहीं सुनते, आपके पार्टनर आपकी बात नहीं सुनते, ठीक है। ऐसा लगता है कि आप अपनी जिद चलाते हो, आपकी पार्टनर अपनी जिद चलाते हैं, कोई एक दूसरे को समझना नहीं चाहता। सो मुझे बेसिकली ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के बीच में अंडरस्टैंडिंग की थोड़ी कमी है आपके कनेक्शन में। गाइज, आपके पार्टनर वियर्ड रखते हैं क्या? ऐसा लग रहा मुझे कि आपके पार्टनर जो है ना, मतलब अगर आप पार्टनर, अ, मेल हैं तो वो वियर्ड रखते हैं, ऐसा लग रहा है।
ओके सो गाइज यहाँ पर you know खरगोश आज बनते हुए मुझे दिखाई दे रहा। सो, ऐसा लग रहा है कि गाइज आपके पार्टनर बहुत फास्ट भागना चाहते हैं अपनी लाइफ में, है ना। आ, हमेशा ही एक एनर्जी मिलती है जिससे पता चलता है कि स्लो है, है ना। आज एनर्जी कुछ ऐसी है, आज मुझे रैबिट दिखाई दे रहा है, यहाँ पर खरगोश दिखाई दे रहा है। तो ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के पार्टनर्स ना बहुत फास्ट भाग रहे हैं, फास्ट मूव करना चाहते हैं, एक फास्ट मूव लेना चाहते हैं अपनी लाइफ में। इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के पार्टनर्स काफी ज्यादा करियर पर इस समय फोकस्ड हैं। हम्म आपके मन में काफी ज्यादा गुस्सा और नाराजगी दिखाई देती है गाइज आप लोगों के पार्टनर्स के लिए। आप लोग जो हो वो अपने पार्टनर्स से काफी ज्यादा गुस्सा हो, काफी ज्यादा नाराज हो, ठीक है। आपकी एनर्जीज मुझे ऐसी दिखाई देती हैं कि आपको ना यस और नो वाला आंसर चाहिए। मतलब आप, आपकी लाइफ ऐसे लगती है कि आप रुके हुए हो, है ना, आपको कोई क्लियरिटी नहीं है। सो बेसिकली आप लोगों की एनर्जीज में मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग क्लियरिटी चाहते हो, यस और नो, और फिर खत्म करो। गाइज आपके पार्टनर्स मुझे इस टेंशन में दिखाई देते हैं कि आपको you know वो काफी ज्यादा समझाना चाहते हैं कोई बात, लेकिन ऐसा लगता है कि आप समझना नहीं चाहते। आपके पार्टनर्स की एनर्जीज कुछ ऐसी हैं कि वो आपको कोई बात समझाना चाहते हैं लेकिन आप समझना नहीं चाहते हो। आपके पार्टनर्स को ऐसा लगता है कि वो आपको कोई बात को समझा नहीं सकते, आप समझते नहीं हो, आप समझदार कम हो। मुझे ऐसा लगता है गाइज आप लोग में से काफी सारे लोगों के पार्टनर्स को ये प्रॉब्लम है आपसे कि आप ओवर पॉजेसिव हो। मुझे लगता है कि आप लोग ना अपने पार्टनर्स को लेके काफी ज्यादा डाउट करते हो, या फिर उनकी उनकी चीजों पर you know आपका हमेशा रहता है कि कहाँ थे, क्या कर रहे थे, कॉल क्यों नहीं कर रहे थे, कॉल क्यों नहीं करती हो। इस तरीके से अगर आप करते हो ना गाइस, तो कहीं ना कहीं आप लोगों के पार्टनर्स को ना इस चीज से काफी ज्यादा प्रॉब्लम है मुझे लगता है, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि आप उन्हें स्पेस नहीं देते, आप ना ओवर पॉजेसिव हो उनको लेके। उनकी डिमांड है स्पेस, उन्हें स्पेस चाहिए आपके पार्टनर्स को। मुझे ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर्स की एनर्जी में कि वो आपसे स्पेस मांगते हैं। मुझे लगता है गाइज आप लोग में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जो अपने पार्टनर्स को, पार्टनर्स से बस ऐसा चाहते हैं कि वो एक पल भी आपसे दूर ना हो। आप अपने पार्टनर्स को ना एक पल के लिए भी अपने आप से दूर नहीं करना चाहते।
ये गाइस जो आपकी ओवर प्रोटेक्टिव, ओवर पॉजेसिव और ओवर करने वाली जो ओवर डाउट यानी इस तरीके की जो आपकी हरकतें हैं ना, वो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स को परेशान करती है। उन्हें ऐसा लगता है कि आपके साथ लॉन्ग टर्म पर रिलेशनशिप कैसे चलाया जाए। कुछ लोगों के साथ ये बात रेजोनेट करेगी क्योंकि एनर्जीज में है कि आप लोगों के पार्टनर्स को ऐसा लगता है कि ऐसे लॉन्ग टर्म पर रिलेशनशिप कैसे चलाया जाए जब आप समझते ही नहीं हो। आप कंट्रोल, मुझे लगता है कि आप लोग में से काफी सारे लोग अपने पार्टनर्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो और इन्हें इस बात से प्रॉब्लम है। कंट्रोल इन द सेंस कि आप काफी ज्यादा डाउट करते हो, काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछते हो, काफी ज्यादा यू नो शक वाली एनर्जी आप लोगों की रहती है अपने पार्टनर्स के ऊपर। यू लेटर प्रेजेंट है गाइज यहाँ पर, बी लेटर प्रेजेंट है यहाँ पर। गाइज अगर आप लोग मैरिड हो तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों के बीच में इतनी मिसअंडरस्टैंडिंग हो चुकी है कि आप लोग सिर्फ लड़ते रहते हो। आप लोग एक, एक छत के नीचे, यू नो, आप लोग एक घर में भी इस तरीके से रहते हो जैसे अजनबी हो। अगर आप लोग एक मतलब मैरिड कपल हो और आप लोगों के बीच में बन नहीं रही है और अगर आप लोग इस समय सेपरेशन में हो तो आप लोगों के बीच में कुछ लंबे समय से ऐसी परेशानियां चल रही हैं कि आप लोग ना एक, एक घर में रहकर भी एक दूसरे से अजनबी की तरह रहते हो। काफी मिसअंडरस्टैंडिंग मुझे आप लोगों के कनेक्शन में दिखाई दे रही है जो मैरिड हैं। गाइज आप दोनों ही ना इस टाइम अपने आप अपने अपने पार्टनर्स को समझ नहीं पा रहे हो। मुझे ऐसा लगता है कि आप अपने पार्टनर्स को नहीं समझ पा रहे हो, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स आपको नहीं समझ पा रहे हैं। आप एक्चुअली में क्या चाहते हो ये चीज़ आप नहीं उनको शो कर पा रहे हो, वो एक्चुअली में क्या चाहते हैं वो आपको शो नहीं कर पा रहे। सो, मुझे लैक ऑफ कम्युनिकेशन यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप दोनों ही एक सही वे में एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो अपनी बातों को। गाइज आपके पार्टनर्स आपको चाहते बहुत हैं, लविंग एनर्जीज में बहुत ज़्यादा रहते हैं वो, ऐसा नहीं है कि आपको चाहते नहीं है। यहाँ पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के पार्टनर्स ने आपको बहुत चाहते हैं, ठीक है। आ, ओके, चाहत तो है गाइज दोनों तरफ से, ऐसा नहीं है कि आप नहीं चाहते, आप भी बहुत चाहते हो अपने पार्टनर्स को, वो भी आपको बहुत ज़्यादा चाहते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग आप लोगों के बीच में ऐसी है कि आप लोग के दोनों के माइंड में ऐसा रहता है कि लॉन्ग टर्म पे इस कनेक्शन को इतने लंबे समय तक कैसे चलाएं। आपको लगता है आपके पार्टनर नहीं समझते, आपके पार्टनर को लगता है कि आप नहीं समझते। गाइज आपके पार्टनर्स ना ऐसा लगता है मुझे कि वो सोचते हैं, आज के दिन में ऐसा सोच भी रहे थे कि काश वो पुरानी जो आपकी केमिस्ट्री थी ना, जो पुराना आप लोगों ने जब न्यू न्यू स्टार्ट किया था लव, और जो आप लोगों के बीच में इतना प्यार था, बॉन्डिंग थी, आप लोग खुशी के साथ रहते थे, यू नो आप लोगों के जो हसीन पल थे, एक एक दूसरे का दुख बांटना, सुख बांटना, खुशी से रहना, एक दूसरे को पैम्पर करना, एक दूसरे का हर सुख दुख में साथ देना, ठीक है, मेमोरीज जो भी आपकी लविंग डविंग मेमोरीज रही हों। सो ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर्स ना ऐसे सोच रहे थे आज के दिन में कि काश काश वो पल वापस लौट आए।
Kash Wo Purane Din Laut Ayein. कुछ ऐसा मुझे आप लोगों के पार्टनर्स की एनर्जीज में दिखाई दे रहा कि वो ऐसा सोच रहे थे कि Kash Wo Purane Din Laut Ayein, काश वो you know सारी मैं जो जैसे हम लोग पहले रहते थे ना वैसे सब कुछ ठीक हो जाए। क्योंकि आप लोगों के बीच में मुझे ऐसा लगता है कि अब आप लोगों के बीच में ना वो चीज़ नहीं रही। आ, आप, आप दोनों को ही ऐसा लगता है कि वो पुरानी तरीके से सब कुछ सही हो सकता है क्या, पुराने तरीके से हम लोग एक साथ जी सकते हैं क्या, इतना सब कुछ तो खराब हो गया। हो सकता है आप लोगों के बीच में इतने ट्रस्ट इश्यू हुए, अ, इतने ट्रस्ट इश्यू हुए कि आप लोगों के बीच में you know respect भी खत्म हो गई एक दूसरे को लेकर। गाइज आपके पार्टनर ना अब सब कुछ पहले की तरह करना चाहते हैं, उनका मन तो है, लेकिन उनको भी कहीं ना कहीं इस बात का डर है कि ये पहले की तरह हो पाएगा कनेक्शन, क्या पहले की तरह वैसे ही प्यार वैसी ही रिस्पेक्ट मिल पाएगी। वो आप लोगों के बीच में से मिसअंडरस्टैंडिंग को ख़त्म करना चाहते हैं, वो इस प्यार भरे रिश्ते को दोबारा प्यार में, ऐसा नहीं होता गाइज। मैं, मैं बताती हूँ आप लोगों के पार्टनर्स की एनर्जी से मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग अपने पार्टनर्स को नहीं समझते और कहीं ना कहीं उनके, उनको ऐसा लगता है कि अब कुछ भी ठीक नहीं हो सकता। उनकी फीलिंग्स मुझे ओवरऑल ऐसी दिखाई दे रही कि अब सब कुछ खराब हो चुका है, अब सब कुछ ठीक नहीं हो सकता। गाइज अगर आप लोग प्यार करते हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके पार्टनर्स ऐसे ही हों, वो आपको प्यार ना करते हों, ठीक है। अगर आपने ट्रू लव दिया है तो कहीं ना कहीं उस इंसान को उस चीज़ का पछतावा और रियलाइज हमेशा ही रहता है, ये बात सच है। सो, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर्स आपको भूले नहीं है, इनफैक्ट वो चाहते हैं सब कुछ, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि अब सब कुछ इतना खराब हो गया कि सही कैसे किया जाए। काफ़ी सारे लोगों के साथ ये चीज़ रेजोनेट कर सकती है क्योंकि एनर्जीज में निकल कर आया है, ठीक है। सो आप लोगों के पार्टनर्स में से कुछ लोगों के तो ऐसे पार्टनर ज़रूर सोच रहे हैं इस टाइम। अगर आप लोग की बात हो रही तो वो कहीं ना कहीं आपसे बात करते करते आपको ऐसा जताएंगे कि यार मैं परेशान हो चुका हूँ या मैं परेशान हो चुकी हूँ, कैसे सब कुछ पहले की तरह ठीक हो। गलतफहमियों के शिकार हो गए गाइज आप लोग। ऐसा भी हो सकता है कि किसी ने क्रिएट करने की कोशिश की हो और आप लोगों के बीच में और आप लोग भी समझ नहीं पाए, सुलझा नहीं पाए उस चीज़ को गाइज। लेकिन अगर आप इस कनेक्शन को दोबारा से स्टार्ट करना चाहते हो, आप अपने पार्टनर्स के साथ दोबारा से न्यू बिगिनिंग करना चाहते हो, तो गाइज आप लोगों को पुरानी बातों को you know भूलना पड़ेगा। हाँ गाइज आप लोगों को ना आप सारी बातों को भूलना पड़ेगा, तभी आप न्यू बिगनिंग कर सकते हो, तभी आप नई शुरुआत कर सकते हो। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप लोग इस कनेक्शन को दोबारा से स्टार्ट करना चाहते हो, अगर आप लोगों के पार्टनर्स का कॉल मैसेजेस आपके पास आते हैं तो उनसे आराम से बात कीजिए, ठीक है, और सॉर्ट आउट करने की कोशिश कीजिए चीज़ों को, ठीक है। क्योंकि जिनके भी पार्टनर्स वास्तव में उनको चाहते हैं ना, और अगर आप लोग गुस्से में, एटीट्यूड में, ईगो में आके चीज़ों को ख़राब कर रहे हैं तो ना करें, ठीक है। आप प्यार से बात कीजिए और अपनी चीज़ों को सुलझा लीजिए और पुरानी बातों के लिए आप भी माफ़ी मांग लीजिए और उनको भी माफ़ कर दीजिए, ठीक है ना।
तो गाइज आप लोगों का सब कुछ पहले की तरह ठीक हो जाएगा। जिनको भी गाइज कॉल मैसेजेस आते हैं उनकी दोबारा से रीयूनियन होता है, ठीक है, सब कुछ सॉर्ट आउट होता है। सो गाइज प्लीज कमेंट कीजिएगा ताकि मुझे भी पता चले कि किन की, किन की एनर्जीज थी जो यहाँ पर निकल कर आई, ठीक है। मिसिंग एनर्जीज तो रहती हैं गाइज, आप लोगों के पार्टनर्स मिस भी करते हैं, लव भी करते हैं। लविंग एनर्जी, मिसिंग एनर्जी, पछतावे की एनर्जी अक्सर ही निकल कर आती है रीडिंग में। आज आपके पार्टनर्स लेकिन गाइज स्लो नहीं दिखाई दिए, आज आपके पार्टनर्स फास्ट दिखाई दिए क्योंकि आज रैबिट की एनर्जी थी। <laughs> ओके तो गाइज यहाँ पर मुझे कैप्रिकॉन दिखाई दे रहा है, आ, मुझे आ, जो साइन दिखाई दे रहा है वो है कैप्रिकॉन का। तो कैप्रिकॉन हो सकते हो आप दोनों, ठीक है गाइज। चलिए इस रीडिंग को यहीं पर स्टॉप करते हैं। चलिए गाइस कुछ मैसेजेस लेते हैं, देखते हैं क्या निकल कर आता है। प्लीज एंजल्स गाइड करें मेरे व्यूअर्स की पार्टनर्स की feelings. Okay so page of pentacles यहाँ पर निकल कर आया, ऑफर का कार्ड है गाइज। आप लोगों के पार्टनर्स आपको कॉल मैसेजेस कर सकते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोगों को कॉल मैसेजेस आ सकता है। एम्प्रेस भी उछल कर आई हैं, अच्छा और बताइए एंजल्स। सिक्स ऑफ कप्स। मैंने गाइज आपसे एक चीज बोली थी कि वो पास्ट की मेमोरीज को याद कर रहे हैं और ऐसा सोच रहे हैं कि वो पुराने पल लौट आए। और देखिए पास्ट मेमोरीज का कार्ड भी आया है। Wow, thank you angels, please guide करें। Knight of wands. So guys आपके पार्टनर ना आपकी तरफ आना चाहते हैं। एक्शन का कार्ड भी है यहाँ पे, दो दो कार्ड और उछल कर आए हैं। पेज ऑफ सॉर्ड्स भी है एंड थ्री ऑफ सॉर्ड्स भी है। ओके, और यहाँ से लवर्स भी है, प्यार ही प्यार। चलिए बताती हूँ मैं क्या दिख रहा है मुझे इन कार्ड्स को देख के। तो गाइज यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों में से काफी सारे लोगों के पार्टनर्स आपको कॉल मैसेजेस कर सकते हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, ऑफर का कार्ड है, ठीक है। तो वो कुछ ना कुछ आपको अपॉर्चुनिटी, कुछ ना कुछ वो आपको you know offer दे सकते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। उसके बाद नाइट ऑफ वैंड्स दिखा रहे हैं कि आप लोग में से काफी सारे लोगों के पार्टनर्स ना आपके साथ आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, बहुत उनको आपके साथ अट्रैक्शन फील होता है, you know आपकी सोल उनको खींचती है कहीं ना कहीं। उसके बाद गाइस एम्प्रेस निकल कर आई है। सो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप अपनी लाइफ में काफी ज्यादा ग्रो कर रहे हो, नीचे पेज ऑफ सॉर्ड्स हैं, तो अगर आप अपनी लाइफ में काफी ज्यादा ग्रो कर रहे हो और शाइन कर रहे हो, एक एम्प्रेस की पोजीशन की तरफ आगे बढ़ रहे हो ना, तो आपके पार्टनर्स अगर ये सोशल मीडिया पे आप अपलोड कर रहे हो, आप अपनी पिक्चर्स को डाल रहे हो, आप दिखा रहे हो कि that I am I am an empress, मैं क्या हूँ, मैं बहुत अच्छी you know एक एक डिजर्विंग पर्सन हूँ, ठीक है। अगर आप अपने अपने आप को बहुत इस तरीके से शो कर रहे हैं, सो गाइस आपके पार्टनर स्टॉक कर रहे हैं, स्पाई कर रहे हैं इस एनर्जी को, कहीं ना कहीं वो जानने की कोशिश कर रही है कि यार ये क्या कैसे कर रही है, है ना, इसको तो आदत थी या इसको तो आदत था, मतलब आदत था हमेशा कि क्या होता है गाइस कि जब आप किसी के पार्टनर, मैं ऐसे समझाती हूँ आपको, करती हूँ मैं एक्सप्लेन। जैसे ये चीज़ ये ये मतलब ये फॉर एग्जाम्पल आप हैं, ये आपके पार्टनर है, ठीक है, तो आ, ये आपके पार्टनर आपसे दूर भाग रहे हैं और आप इनके पीछे भाग रहे हैं, ठीक है। सो क्या होता है ना कि ये आपसे क्या करेंगे ना, ये आपसे और भागते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ना उसी जगह पर आप क्या करोगे ना, आप वहां पर वेट करोगे, <laughs> वेट करने के बाद आप अभी ऐसे भाग रहे थे इनके पीछे, अब आप ऐसे भागने वाले हो कि ठीक है अब मैं ऐसे जाऊंगा। अब ये ये कौन सा रास्ता हुआ, ये हुआ आप अपने you know अपनी तरफ भाग रहे हो, अब आप सेल्फ लव की तरफ भाग रहे हो। अब आप सोच रहे हो कि ठीक है हम तुम्हारे पीछे भाग के तुम्हें नहीं पा सकते, अब हम तुमको ना आ, अब हम खुद को बदल के तुमको पाके दिखाते हैं, ठीक है। अगर आपका अल्टीमेट गोल आपके पार्टनर्स को ही पाना है ना, तो गाइस अगर आप दुनिया से चाहोगे कि वो इंसान आपके लिए बदल के आपके पास आए तो पॉसिबल नहीं है। आप खुद को बदलिए और फिर देखिए करिश्मा, ये ये कुछ ना कुछ यूनिवर्स इसी तरीके से काम करता है। आप माने इस बात को या ना माने, आप जिसे इस पोजीशन में दिखाने लगोगे ना अपने पार्टनर्स को कि आप देखो मैं कौन हूँ, ठीक है। अगर आपने पिक्चर्स में भी देखा होगा, आपने ये हर जगह देखा होगा कि अगर एक इंसान का दिल टूटता है कहीं ना कहीं, ठीक है, और एक इंसान उससे मूव ऑन करके चला जाता है, तो दूसरा जब अपने सक्सेस को अचीव करता है ना, तो जब दूसरा उसे देखता है तो उसे लगता है हाय क्या खो दिया, तब फिर वो वापस भागता है उसकी तरफ। तब आपको डिसाइड करना है इस पोजीशन पे बैठ के कि यार लेना है कि नहीं लेना है, ठीक है। आपने मूवीज में भी देखा होगा गाइस, और ये रियलिटी है, ये फैक्ट है, आप इस चीज को एक्सेप्ट करें या ना करें। सो जितने भी लोगों के पार्टनर्स you know जितने भी लोग इस एनर्जीज में हैं, एम्प्रेस बनने की कोशिश में भी लगे अगर, तो आपके पार्टनर्स लिटरली आपको स्टॉक कर रहे हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसके बाद है गाइस सिक्स ऑफ कप्स। तो मैंने आपसे बोला था कि आपके पार्टनर पास्ट मेमोरीज में खोए हुए हैं, ऐसा लगता है कि पुराना जैसा आपका रिश्ता चलता था खुशी से, प्यार से, है ना, आप लोगों के जो भी हसीन मतलब जो भी आपके मोमेंट्स थे, जो भी आप लोग इंजॉय करते थे एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करते थे, वो सब चीज़ें आज आपके पार्टनर्स याद कर रहे थे। एंड थ्री ऑफ सोर्ड्स कहीं ना कहीं इनका दिल भी टूटा हुआ है गाइस। अगर आप लोग रोते हो ना तो ये भी रोते हैं, ठीक है। इनको भी वो खुशी, वो प्यार कहीं से नहीं मिलता, क्योंकि ना जो प्यार ये चाहते हैं वो सिर्फ आप दे सकते हैं इनको, इनको आपकी सोल इनको वो प्यार दे सकती है। तो कहीं ना कहीं इनका दिल भी हमेशा टूटा हुआ रहता है। सो, मैं आप लोगों को हमेशा ही अच्छा गाइड करने की कोशिश करती हूँ। I don't know कि कितने लोग समझ समझते हैं इस बात को, बट अगर आप समझते हैं सो गाइज अगर आप लोग दस परसेंट लोग भी यहाँ पर इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, कि अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो शुरुआत खुद से करनी पड़ती है, तो आप देखेंगे कि असलियत में आपके पार्टनर्स आपके पास लौट कर आ रहे हैं, ठीक है। एक कार्ड यहाँ से निकालेंगे एंड then फिर खत्म करते हैं।
Distorted masculine. So guys आपके पार्टनर काफी ज्यादा डिस्टॉर्टेड एनर्जी में परेशान रहते हैं गाइज आपके पार्टनर, ठीक है, काफी ज्यादा परेशान रहते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता, कभी उन्हें फैमिली की भी सुननी पड़ती है, कभी आपके बारे में सोचते तो लगता है इसको भी धोखा दे दिया, ठीक है। फिर कभी कभी ऐसा होता है कि आप लोगों की यू नो ये भी सोचते हैं कि आ, समाज को भी देखना है। गाइज होता है मैस्कुलिन एनर्जी में ऐसा होता है कि ये लोग काफ़ी ज़्यादा यू नो परिवार, फैमिली, समाज और इन सबको काफ़ी ज़्यादा प्रायोरिटी प्रायोरिटी बना लेते हैं, ठीक है, जो भी मैस्कुलिन एनर्जी में ज़्यादा होते हैं। सो आपके पार्टनर उधर भी खुश नहीं है, उधर भी डिस्टॉर्टेड एनर्जी में है, लेकिन आप अगर ग्रो कर रहे हो गाइज तो आप अट्रैक्ट करोगे, कहीं के मम्मी पापा कोई नहीं रोक पाएगा। <laughs> यूनिवर्सल लॉ है ये, ठीक है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपकी रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपकी रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड थैंक यू गाइज।